दोस्तों नमस्कार, मेरा नाम Anil Sharma है और मैं उत्तर प्रदेश का रहने वाला हूँ। तो साहब बात आज यूपी की करेंगे, उत्तर प्रदेश की। आप भारत का नक्शा उठाकर देखिए, भारत के नक्शे में उत्तर प्रदेश भारत की भुजाओं की तरह है, भारत के कंधों की तरह है। लेकिन विडंबना आज ये है कि कंधे या भुजाएँ होती हैं भार उठाने के लिए, उत्तर प्रदेश आज भारत पे भार बना हुआ है। और भार क्यों बना हुआ है? आप कोई भी मापदंड ले लीजिए, हर मापदंड पे उत्तर प्रदेश सबसे नीचे आता है। आप शिक्षा की व्यवस्था ले लीजिए, शिक्षा, प्राइमरी शिक्षा उत्तर प्रदेश में एकदम निरीह है। बच्चों को अच्छी शिक्षा नहीं मिल रही, बच्चे कुपोषण का शिकार हैं। स्वास्थ्य की समस्याएँ ले लीजिए, उससे भी ज़्यादा जो एक बहुत बड़ी समस्या है यूपी में, जो आए दिन खबरों में रहता है, अपराध, हत्याएँ, बलात्कार, हमेशा ये समस्याएँ यूपी से, ऐसी खबरें यूपी से आती हैं। आप किसानों का हाल ले लीजिए, गरीबी का हाल, किसान परेशान है और हमारे यहाँ का युवा युवा बेरोजगार है, उसे कोई आस नहीं है कि वो क्या करेगा। हमारे यहाँ का युवा बाहर के प्रदेशों में जाता है रोजगार पाने के लिए और बहुत दुख की बात यह है कि हमारे युवा बहुत जगह से मार के भगाए जाते हैं, उन्हें गाली दी जाती है, भैया कह के बुलाया जाता है। भैया एक इतना सुंदर शब्द है हिंदी में, लेकिन उसका अर्थ का अनर्थ कर दिया गया है। तो साहब हमें ये पूछना पड़ेगा, हमें जानना पड़ेगा कि ये क्यों है। और हम जिसकी बात कर रहे हैं, जिस उत्तर प्रदेश की बात कर रहे हैं, वो उत्तर प्रदेश है क्या, जरा उसके विषय में भी जानते हैं। उत्तर प्रदेश भारत का सबसे बड़ा राज्य है जनसंख्या के आधार पर। अगर उत्तर प्रदेश अपने आप में एक देश होता तो विश्व का पांचवां सबसे बड़ा देश होता। आप इस पर विचार कीजिएगा। और इतने बड़े प्रदेश का हाल यह, यहाँ गरीबी है और युवा बेरोजगार है। उत्तर प्रदेश ने आज तलक 10 प्रधानमंत्री दिए हैं और 80 सांसद सदस्य जाते हैं उत्तर प्रदेश से। फिर भी हमारे यहाँ बेरोजगारी है, फिर भी हमारे यहाँ गरीबी है। क्यों? हमारे यहाँ क्या नहीं है, आप ये देखिए। भारत में अगर कभी आप किसी से पूछिए कि भारत की आप दो प्रमुख नदियों का नाम बताइए, गंगा जमुना हमारे यहाँ की नदियाँ हैं, सरजू है, गोमती है।
हमारे यहाँ की ज़मीन उपजाऊ है, फिर भी हमारे यहाँ का किसान परेशान है, हमारे यहाँ गरीबी है। आप शिक्षा को ले लीजिए, ठीक है, शिक्षा के बहुत ही अच्छे संस्थान हमारे यहाँ हैं। आप बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी ले लीजिए, इलाहाबाद यूनिवर्सिटी जिसको कभी ऑक्सफोर्ड ऑफ़ ईस्ट कहा जाता था, अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी, लखनऊ यूनिवर्सिटी, शिक्षण संस्थान बहुत अच्छे हैं। और उससे ज़्यादा आप सोचिए शिक्षा से संबंधित भाषा, हिंदी साहब हमारे यहाँ की भाषा है, उत्तर प्रदेश की भाषा है। संस्कृत उत्तर प्रदेश की भाषा है, उर्दू उत्तर प्रदेश की भाषा है, फिर भी हमारे यहाँ का युवा बेरोजगार है। ये क्या नाटक है? आप सोचिए इसके विषय में। आप और देखिए, पर्यटन की चीज़ें लीजिए आप, हम्म? पर्यटन की चीज़ों में जितने मुख्य तीर्थ स्थल हैं, आप ये काशी ले लीजिए, प्रयाग ले लीजिए, मथुरा ले लीजिए, अयोध्या ले लीजिए, आप सारनाथ ले लीजिए, सब अपने यहाँ है। ताजमहल जैसा स्मारक अपने यहाँ है, फिर भी हमारे यहाँ का युवा बेरोजगार है और लोग गरीब हैं। अजब आलम है साहब। और सबसे बड़ी बात, हमारे यहाँ के लोग मेहनती हैं, फिर भी रोजगार नहीं है, लोग गरीब हैं। हमारे यहाँ का युवा बाहर जाता है रोजगार पाने के लिए, तो हमें सवाल पूछना पड़ेगा ऐसा क्यों है? तो आपने देखा हमारे यहाँ सब कुछ है, जमीन से लेके शिक्षण संस्थान, भाषाएँ, लोग, जमीन, नदियाँ, सब कुछ है अपने यहाँ। उसके बावजूद भी हम गरीब हैं। नहीं नहीं नहीं, हम गरीब हैं नहीं, हमें गरीब बना दिया गया है। और गरीब बने कैसे हैं? इस प्रदेश की दुर्व्यवस्था ने, प्रदेश की राजनीति ने हमें कभी हिंदू मुसलमान पे लड़ाया, कभी जाति पे लड़ाया। तो ये चलेगा नहीं, इसे हमें बदलना है। और इसी बदलाव की मुहिम में हम एक आंदोलन छेड़ रहे हैं और हमारा लक्ष्य है, हमारी महत्वाकांक्षा है कि UP Number 1 बनेगा, भारत में बनेगा पहले नंबर वन, उसके बाद विश्व में नंबर वन बनेगा। नंबर वन के मायने क्या है, उसका पैमाना क्या है? हम ये चाहते हैं कि उत्तर प्रदेश में इतने रोजगार के अवसर हो, उत्तर प्रदेश हर चीज में नंबर वन हो।
शिक्षा में नंबर वन हो, स्वास्थ्य की सुविधाओं में नंबर वन हो, रोजगार यहाँ पे इतने हों कि पूरे देश से, अलग-अलग राज्यों से लोग उत्तर प्रदेश में आए रोजगार के लिए, हम उनका स्वागत करेंगे। और केवल और राज्यों से ही नहीं, हम ये चाहेंगे कि विदेशों से भी लोग, वो अंग्रेज जिन्होंने भारत पे राज किया, मैं चाहता हूं वहां का यूके का अंग्रेज, अमेरिका का नागरिक ये सोचे कि मुझे रोजगार चाहिए, अच्छे से अच्छे जो टीचर्स है, प्रोफेसर्स, वो कहें हमें कहां जाना है अब भारत, और भारत में भी कहां जाना है, उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश में इतने रोजगार के अवसर हों, किसान हमारा एकदम समृद्ध हो, नंबर वन हो भारत में। ये हमारी महत्वाकांक्षा है, ये हमारा लक्ष्य है। तो इसके लिए हम आपका आह्वान करते हैं। मैं चाहता हूं कि आप हमसे जुड़े। ये प्रदेश हमारा है, ये यूपी के गौरव की बात है, ये यूपी की अस्मिता की बात है। अब तलक बहुत सारी नकारात्मक चीजें होती रही था, ये बहुत बड़ा लक्ष्य हम लेके चल रहे हैं। आइए हम लोग मिलकर ये देखें कि ये कैसे किया जा सकता है, और ये संभव है, बिल्कुल संभव है। जब हम UP Number 1 कह रहे हैं, इसका ये कतई मतलब नहीं है कि और राज्य नंबर दो, नंबर चार, नंबर दस, ऐसा नहीं। वो सब राज्य भी इस प्रतिस्पर्धा में आए, वो भी हमसे कंपीट करे, वो भी अपने आप को बिहार नंबर वन कहे, पंजाब अपने आप को नंबर वन कहे, लेकिन हम कहते हैं कि UP Number 1 बनेगा, पहले भारत में, उसके बाद विश्व में नंबर वन बनेगा। और साहब जरूरी है इसको जानिए कि भारत से हम प्यार करते हैं, हमारी रगों में जो है वो भारत है, लेकिन भारत का विकास तब तक नहीं हो सकता जब तक यूपी का विकास न हो जाए। यूपी जिस दिन विकसित हो जाएगा, जिस दिन नंबर वन बन जाएगा, भारत अपने आप नंबर वन बन जाएगा विश्व में। तो आपका आह्वान है कि आप हमारे साथ आइए, मिलिए और यूपी को हम नंबर वन बनाएं। जुड़ने के बहुत सारे तरीके हैं। आप फेसबुक से जुड़िए, आप हमें ईमेल कीजिए, हमारी वेबसाइट पे जाइए। हमें हर वक्त एक ही सवाल पूछना होगा कि जो भी हो रहा है अपने प्रदेश में, देश में, क्या उसके होने से UP Number 1 बनेगा? अगर बनेगा तो बहुत अच्छी बात है, वो काम कीजिए। और जिन चीजों से वो अड़चन आ सकती है कि UP Number 1 नहीं बन सकता है, उन चीजों के खिलाफ हमें आवाज उठानी पड़ेगी। आप इतना कर सकते हैं कि यह सकारात्मक संदेश जो है कि यूपी को नंबर वन बनाना है, इस बात को आगे लेके जाइए।
अपने लोगों तक जो देश विदेश में रह रहे हैं, वो यूपी वाले जो अपने हैं, वो हमारी बात को आगे लेके जाएं। जो लोग अलग राज्यों में रह रहे हैं, वो एक महत्वाकांक्षा रखें, एक लक्ष्य रखें कि हमें यूपी को नंबर वन बनाना है। इसलिए हम कहते हैं, जय उत्तर प्रदेश, जय भारत। नमस्कार।